हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Surabhi Solanki और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। प्रेगनेंसी में अल्ट्रासाउंड का बहुत ही महत्व होता है क्योंकि प्रेगनेंसी की जितनी भी स्टेजेस होती हैं, जितने भी वीक्स होते हैं, उनमें कुछ ना कुछ इंडिकेशंस ऐसे होते हैं जो अल्ट्रासाउंड में मिल जाते हैं और जो ये बताते हैं कि बच्चा जो है, जो बेबी है या फीटस है जो वूम्ब में, वो हेल्दी है कि नहीं है और उसको जितना डेवलप कर लेना चाहिए था इस स्टेज तक वो डेवलप हो पाया है कि नहीं। तो इसी तरीके से जो पहला अल्ट्रासाउंड होता है उसकी भी अपनी बहुत सिग्निफिकेंस होती है। पहली चीज़ तो ये देखना होता है कि आपका जो प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ चुका था तो जनरली उसके बाद जो पहला अल्ट्रासाउंड आपका कराया जाता है सिक्स वीक्स का जब आपका जेस्टेशनल एज हो जाता है फीटस का, वहाँ पे एक अल्ट्रासाउंड कराया जाता है। उसमें बेसिकली ये देखना होता है कि वाइबल प्रेगनेंसी है कि नहीं है, आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है कि नहीं है, इंट्रा यूट्राइन प्रेगनेंसी है कि नहीं है और अब तक जितना उसका डेवलपमेंट हो जाना चाहिए था हुआ है कि नहीं, कहीं मिसकैरेज तो नहीं हो गया है। तो ये कई चीज़ें बताता है जो ये हमारा पहला अल्ट्रासाउंड होता है जो जनरली सिक्स वीक्स पे आपका कराया जाता है। अब कई बार सिक्स वीक्स पे जो आपका अल्ट्रासाउंड होता है उसमें आप अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में देखते हैं, उसमें लिखा होता है yolk sac and fetal pole not seen. अब इसका क्या मतलब होता है ये कई बार आप लोग की समझ में नहीं आता है क्योंकि ज़्यादातर लोग को नहीं पता है कि Yolk sac क्या होता है, fetal pole क्या होता है और इसके नहीं दिखने का मतलब क्या होता है। कई बार आपके डॉक्टर्स इस तरीके के अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आने के बाद आपसे कहते हैं कि ये थोड़ा सस्पिशियस है, प्रेगनेंसी ठीक नहीं है, और वो जनरली आपको दोबारा एक या दो हफ्ते के बाद अल्ट्रासाउंड करने के लिए इसमें रेकमेंड करेंगे। तो ये सारी चीज़ें होती क्या हैं, इसका रीज़न क्या होता है, ये Yolk sac का मतलब क्या होता है, fetal pole का मतलब क्या होता है और क्या ये वाकई में इसका मतलब ये हुआ अगर no yolk sac and fetal pole seen का मतलब क्या वाकई में ये होता है कि आपका मिसकैरेज हो गया है या आपकी प्रेगनेंसी ख़राब हो गई है। ये सभी बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Yolk sac क्या होता है। अर्ली प्रेगनेंसी में Yolk sac की बहुत इंपॉर्टेंस है क्योंकि यही जो स्ट्रक्चर होता है ये आपका जो डेवलपिंग फीटस है, बच्चा है जो आपके अंदर डेवलप हो रहा है, उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, यानी कि न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है, यानी कि उसके लिए भोजन प्रोवाइड करता है जिससे कि वो अच्छे से ग्रो कर सके। ये पहला स्ट्रक्चर होता है जो कि gestational sac के अंदर विजिबल होता है, यानी कि दिखने लग जाता है और ये जो फीटस आपका डेवलप हो रहा है आपके वूम में, आपके गर्भ में, उसको एनवेलप किए रहता है। प्लस ये आपका जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है फीटस के चारों ओर उसको भी एनवेलप किए रहता है। Yolk sac अगर बहुत अर्ली अल्ट्रासाउंड कर लिया जाएगा तो वहाँ पे जनरली नहीं दिखता है। ये करीब साढ़े पाँच से छः हफ्ते की जब प्रेगनेंसी हो जाती है उसके बाद एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड में दिख सकता है। जबकि gestational sac जिसके अंदर Yolk sac विजिबल होता है, gestational sac जो होता है वो एक वाइट रिम की तरह दिखता है जिसके अंदर एक क्लियर सेंटर होता है। तो ये जो gestational sac होता है ये और जल्दी विजिबल हो जाता है अल्ट्रासाउंड में, स्पेशली अगर ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है तो ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड में जो प्रोब होता है अल्ट्रासाउंड का वो आपके वेजाइना के अंदर डाला जाता है और उसके थ्रू आपके जो अंदर के पार्ट्स हैं यूट्रस के उनको ऑब्जर्व किया जाता है। तो ये जो gestational sac है इसको तीन से पाँच हफ्ते की प्रेगनेंसी में भी डिटेक्ट किया जा सकता है ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड के थ्रू। अब हम जान लेते हैं कि fetal pole क्या होता है। fetal pole एक कर्व्ड स्ट्रक्चर होता है, इस तरीके से घुमा हुआ स्ट्रक्चर होता है जो कि आगे चल के आपका बेबी बनता है, यानी कि fetal pole ही आगे ग्रो करके डेवलप होके आपका बेबी बनता है। तो इस तरीके से जो आपका अर्ली अल्ट्रासाउंड किया जाता है सिक्स वीक्स पे जनरली, तो उसमें ये देखा जाता है आपकी प्रेगनेंसी की हेल्थ को चेक करने के लिए, आपकी प्रेगनेंसी ठीक है कि नहीं ये चेक करने के लिए ये देखा जाता है कि Yolk sac और fetal pole दिख रहे हैं कि नहीं। अब कई बार अगर सिक्स वीक की प्रेगनेंसी में आपका Yolk sac भी नहीं दिख रहा है, fetal pole भी नहीं दिख रहा है, तो ये एक थोड़ा डाउट का विषय होता है कि प्रेगनेंसी वायबल है कि नहीं है, प्रेगनेंसी ठीक है कि नहीं है। ये एक तरीके से मिसकैरेज को इंडिकेट करता है। लेकिन अच्छी बात ये है, पॉजिटिव चीज़ ये है कि हमेशा इसका मतलब ये नहीं होता है कि आपका मिसकैरेज हो गया है। अगर आपने सिक्स वीक्स पे अल्ट्रासाउंड कराया है और आपका इस तरीके का अल्ट्रासाउंड में रिपोर्ट आई है कि fetal pole और Yolk sac नहीं दिख रहा है, तो इसके दो और मतलब हो सकते हैं। इसके दो मतलब और जो होते हैं वो ये है कि एक तो ये कि आपको जो अपनी एलएमपी याद थी वो सही नहीं थी, या तो या तो हो सकता है आपको सही भी याद थी तो भी जितना अभी आपने सोच के रखा है कि आपकी प्रेगनेंसी जितनी एडवांस्ड है उतनी एडवांस्ड है नहीं, अभी वाकई में सिक्स वीक्स की आपकी प्रेगनेंसी नहीं हुई है, उससे कम की प्रेगनेंसी है, ये इसका एक मतलब हो सकता है। और दूसरी कंडीशन जिसमें इस टाइप का रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है अल्ट्रासाउंड में, वो ये है कि आपके पीरियड्स जो थे वो इरेगुलर थे, क्योंकि जनरली अगर आपके पीरियड्स इरेगुलर रहते हैं तो उसमें फिर ये जो करेक्ट uh, जो जेस्टेशनल एज है वो एलएमपी से नहीं निकल के आती है इरेगुलर पीरियड्स के केस में। तो बिल्कुल अगर आपके इरेगुलर पीरियड्स हैं तो हो सकता है कि अभी आपकी जो प्रेगनेंसी है वो इतने सिक्स वीक्स की नहीं हुई है, उससे कम की हुई है, जिस वजह से अभी Yolk sac और fetal pole नज़र नहीं आ रहा है। तो इसके लिए डॉक्टर्स जनरली आपको ये कहेंगे कि एक हफ्ते के बाद या दो हफ्ते के बाद अल्ट्रासाउंड को वो रिपीट करना चाहेंगे। उससे पहले कुछ ऐसा निष्कर्ष पक्के तौर पे नहीं निकाला जा सकता कि ये मिसकैरेज ही है। तो जनरली क्या होगा कि अगर आप एक हफ्ते या दो हफ्ते के बाद फिर से अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो वहाँ पे Yolk sac और fetal pole नज़र आने लग जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपने पहले जो सोचा था कि आपकी प्रेगनेंसी सिक्स वीक्स की हो गई है, वो एक्चुअली में नहीं हुई थी, प्रेगनेंसी उससे कम की थी। अब एक कंडीशन और होती है जिसमें अगर अल्ट्रासाउंड में आपकी इस तरीके की रिपोर्ट आती है तब अनफॉर्चुनेटली उस केस में मिसकैरेज ही श्योर होता है, यानी कि उसके लिए फिर डॉक्टर्स आपको वेट भी करने की सलाह नहीं देंगे कि एक या दो हफ्ते के बाद फिर से अल्ट्रासाउंड कराने की भी उसमें ज़रूरत नहीं है। वो कौन सी कंडीशन होती है वो मैं आपको बता देती हूँ। वो कंडीशन ये होती है कि अगर आपका जो gestational sac है वो 25 मिलीमीटर या उससे ज़्यादा साइज़ का हो चुका है, लेकिन फिर भी आपका Yolk sac नहीं नज़र आ रहा है, fetal pole नहीं नज़र आ रहा है, तो इसका मतलब कंफर्म होता है कि ये मिसकैरेज हो चुका है, इसमें वेट भी करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। एक और टर्म है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, वो है एम्प्टी सैक प्रेगनेंसी। इसको अनएम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी भी बोलते हैं और इसका जो पुराना टर्म था एक ब्लाइटेड ओवम भी इसको बोल दिया जाता था, हालांकि अब ये टर्म आउटडेटेड है, तो इसको एम्प्टी सैक प्रेगनेंसी या फिर अनएम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी बोला जाता है। ये तब होती है कि अगर आपका जो gestational sac है वो अंदर से खाली है, Yolk sac भी नहीं है, fetal pole भी नहीं है, अंदर एम्ब्रियो भी नहीं है, तो ये एक तरीके का मिसकैरेज ही होता है। तो अगर इस तरीके का केस है आपके साथ तो उस कंडीशन में दो सलाह दे सकते हैं आपको डॉक्टर। एक तो कि थोड़ा वेट कर लें कि अपने आप ही ब्लीडिंग हो जाए और वो जो भी प्रोडक्ट है कंसेप्शन का आपके यूट्रस के अंदर जो बच गया है वो निकल जाए अपने आप, या फिर आपके डॉक्टर्स आपको डीएनसी कराने के लिए कहेंगे और डॉक्टर्स खुद ही सर्विक्स को डायलेट करके उसमें थोड़े जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनसे जो बचे हुए प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन हैं आपके यूट्रस के अंदर उसको निकाल देते हैं। तो इस तरीके से आपकी ब्लीडिंग वहाँ पे स्टार्ट हो जाती है और जो भी आपका यूट्रस को खाली कर दिया जाता है अगर आपकी एम्प्टी सैक प्रेगनेंसी या फिर अनएम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी है। अब इसमें आपको निराश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है अगर इस टाइप का केस आपके साथ हुआ है, क्योंकि देखिए इसका मतलब ये होता है कि जो बना था, जो कंसेप्शन हुआ था, जो प्रोडक्ट बना था, वो उसमें क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ थी, वो आगे बढ़ के आपका बेबी नहीं बन सकता था। इसलिए ये नेचर का एक खुद का तरीका होता है कि जो एबनॉर्मल एम्ब्रियो बनता है जिसमें क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो उसको खुद ही डिस्पोज ऑफ कर देता है। तो इस तरीके से वो एक वायबल प्रेगनेंसी आपकी वैसे भी नहीं हो सकती थी, वो आगे ग्रो नहीं कर सकता था। इसलिए आप इसके लिए निराश मत होइए। ये चीज़ें इतनी अनकॉमन नहीं है, काफ़ी कॉमन है ये चीज़ें, और कई बार तो कई लेडीज़ को पता भी नहीं चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, उससे पहले ही उनका मिसकैरेज हो जाता है। तो ये जनरली इसी केस में होता है जब जबकि क्रोमोसोमल कोई एबनॉर्मेलिटी होती है एम्ब्रियो के अंदर। तो इसमें निराश होने की कोई बात नहीं है और इसका मतलब ये भी नहीं होता है कि आप आगे चल के जब प्रेग्नेंट होंगी तो फिर से ये चीज़ रिपीट होती रहेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप दोबारा प्रेगनेंसी प्लान कीजिए, आपकी बिल्कुल हेल्दी प्रेगनेंसी होगी, आगे अच्छे से ग्रो करेगी, आपको एक अच्छा हेल्दी बेबी ज़रूर मिलेगा। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि आगे आपकी फ्यूचर प्रेगनेंसीज भी अफेक्ट होंगी। तो अगर अभी भी आपके मन में थोड़ा कंफ्यूजन है तो मैं इसे क्लियरली एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको। देखिए, प्रेगनेंसी में सबसे पहले तीन या पाँच हफ्ते पे अगर ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है तो वहाँ पे gestational sac अपीयर हो जाता है, जो कि एक रिम होती है सफ़ेद रंग की और उसके अंदर क्लियर स्पेस होती है, वो डॉक्टर्स देख सकते हैं अल्ट्रासाउंड के द्वारा, जो कि आपकी प्रेग्नेंट होने को इंडिकेट करता है। इसके बाद जब आपके छः हफ्ते हो जाते हैं तो ट्रांस एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड के द्वारा भी देखा जा सकता है और जनरली छः हफ़्ते तक आपका जो Yolk sac है, gestational sac के अंदर Yolk sac नज़र आने लग जाता है और उसके अंदर fetal pole भी नज़र आने लग जाता है। Yolk sac जो होता है वो आपके बच्चे को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, इसलिए Yolk sac की प्रेजेंस ज़रूरी होती है। अगर आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी है, वायबल प्रेगनेंसी है, आपकी प्रेगनेंसी सही से ग्रो कर रही है तो Yolk sac six वीक्स पे नज़र आता है, साथ ही fetal pole भी नज़र आता है। fetal pole एक कर्व्ड स्ट्रक्चर होता है जो कि आगे चल के आपका बेबी बनता है। तो इस तरीके से Yolk sac और fetal pole सिक्स वीक्स की प्रेगनेंसी में जनरली नज़र आना चाहिए। अगर नहीं नज़र आ रहा है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि या तो मिसकैरेज हो गया है या तो आपकी प्रेगनेंसी अभी सिक्स वीक्स की नहीं हुई है, उससे कम की हुई है। ऐसा जनरली तब होगा अगर आपके इरेगुलर पीरियड्स होते हैं तो वहाँ पे आपके एलएमपी से भी कई बार करेक्ट एज जो है बच्चे की वो नहीं बताई जा सकती। ऐसे में डॉक्टर्स आपको सलाह देंगे कि वो एक या दो हफ्ते के बाद फिर से अल्ट्रासाउंड को रिपीट करेंगे। अगर सब ठीक होगा, अगर इस कारण से आपका Yolk sac नहीं दिख रहा है कि आपकी प्रेगनेंसी ही अभी कम है सिक्स वीक्स से, तो जनरली आप एक या दो हफ्ते के बाद जब अल्ट्रासाउंड कराएंगे तब तक आपका Yolk sac और fetal pole वहाँ पे नज़र आने लग जाएगा। लेकिन अगर तब भी नहीं नज़र आता है तो फिर ये इंडिकेट करेगा कि ये आपका मिसकैरेज हो चुका है वहाँ पे। दूसरी चीज़, अगर gestational sac जो है आपका वो 25 मिलीमीटर या उससे बड़े साइज़ का है लेकिन तब भी आपका Yolk sac और fetal pole नहीं नज़र आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका मिसकैरेज हो चुका है। इस केस में आपको वेट करने की भी ज़रूरत नहीं है, दोबारा अल्ट्रासाउंड कराने की ज़रूरत नहीं है। इस केस में कंफर्म ही होता है कि आपकी मिसकैरेज हुई है। अगर मिसकैरेज हुई है, वाकई में आपका एम्प्टी सैक प्रेगनेंसी है या अनएम्ब्रियोनिक प्रेगनेंसी है, यानी कि सैक तो gestational sac मौजूद है लेकिन वो खाली है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, तो उस कंडीशन में फिर या तो आपको डीएनसी करानी पड़ेगी या डॉक्टर्स कह सकते हैं कि थोड़े दिन वेट करके देख लें कि अपने आप अबॉर्शन हो जाए, अपने आप ब्लीडिंग हो जाए और जो प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन जो अंदर रह गए हैं वो अपने आप निकल जाएंगे, या फिर आपकी डीएनसी वहाँ पे करानी पड़ सकती है। लास्टली, इस तरीके की जो प्रेगनेंसीज होती हैं वो उनमें जनरली एम्ब्रियो में कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी होती है जिसकी वजह से वो इस तरीके से ठीक से नहीं बन पाता है और मिसकैरेज आपका हो जाता है। इसमें निराश होने की कोई भी बात नहीं है, काफ़ी कॉमन चीज़ ये होती है, कई महिलाओं के साथ होती है। आगे चल के फिर से प्रेगनेंसी होती है और हेल्दी प्रेगनेंसीज होती हैं, ग्रो करती हैं, बेबी पैदा होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो इसलिए अगर आपकी इस टाइप की निराशाजनक कोई रिपोर्ट आई है तो सबसे पहले तो अभी आप वेट कर लीजिए एक दो हफ्ते, हो सकता है कि आपका तब दिखने लग जाए Yolk sac और fetal pole. और अगर दोबारा भी आपके अल्ट्रासाउंड में नहीं आता है और डॉक्टर्स कहते हैं कि अभी तक gestational sac का जो साइज़ हो चुका है उसमें दिखना चाहिए था, अगर gestational sac का साइज़ 25 मिलीमीटर या उससे ज़्यादा का है और फिर भी नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब ये एम्प्टी सैक प्रेगनेंसी है, सैक आपका खाली है, अंदर एम्ब्रियो नहीं है, तो उस कंडीशन में फिर आपको डीएनसी करानी पड़ सकती है। तो होपफुली आज के इस वीडियो से आपको क्लियर हो गया होगा कि Yolk sac क्या होता है, fetal pole क्या होता है, और अगर आपके अल्ट्रासाउंड में no yolk sac no fetal pole लिखा हुआ है तो इसका क्या मतलब हो सकता है।
होपफुली मेरी बात आपको क्लियर हो गई होगी। आ, तो अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा है, कुछ काम का लगा है, तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आप वो ब्लू ज्वाइन बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, खाली fifty nine rupees per month उसका चार्ज होता है, तो आप इस तरीके से भी चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।